हेलो दोस्तों, Dairy Problems Solutions चैनल जन के आपके Dairy Problems Solutions चैनल में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे tinatazinjectionuse के बारे में, जो कि टनीटा कंपनी का एक बहुत ही बढ़िया इंजेक्शन है। और आज हम आपको tinatazinjectionuse के बारे में बताएंगे कि ये किन किन बीमारियों में हम पशु को use कर सकते हैं। इसमें जो साल्ट है वो सेफोपेराजोन एंड टेजोबैक्टम, तो ये बिल्कुल नया साल्ट है। किसी भी कंपनी का मेरे हिसाब से तो अभी तक मार्केट में ये साल्ट नहीं है। नया होने की वजह से इसकी जो रेसिस्टेंट वो बहुत ही कम है और इसका जो रिज़ल्ट, उम्मीद है कि इसका रिज़ल्ट बहुत बढ़िया आपको भी मिला है, हमें तो मिला ही है। तो दोस्तों, पूरी जानकारी के लिए पूरी वीडियो के साथ बने रहिए और जिन किसान भाइयों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि जो हमारी लेटेस्ट से लेटेस्ट वीडियो है, जो भी नोटिफिकेशन आए वो आप तक पहुंच सके और आपका फ़ायदा हो सके। तो मेरे प्यारे किसान भाइयों, ये tinatazinjectionuse है, साढ़े चार ग्राम का इंजेक्शन है। पहले तो हम बात करेंगे मास्टाइटिस। मास्टाइटिस किसी भी तरह की हो, चाहे आपके जानवर के थनों में छिद्दियाँ आ रही है, चाहे आपके जो जानवर है उसके थनों में से खून आ रहा है, चाहे बहुत ही ज़्यादा स्वेलिंग हो गई है, चाहे क्या होता है कि कई बार मास्टाइटिस के कारण आपके जानवर का जो अडर होता है वो पत्थर की तरह सख्त हो जाता है और आपकी गाय भैंस है जो अच्छी तरह से चल फिर नहीं सकती। और मास्टाइटिस में कई बार क्या होता है कि आपका जानवर है जो जब पत्थर की तरह अडर स्ट्रांग हो जाता है, करड़ा हो जाता है, पक जाता है, तो उसके थन भी बहुत सख्त हो जाते हैं और जब भी आप जानवर का दूध निकालने की कोशिश करते हैं तो वो टांगे मारता रहता है, आपको दूध नहीं निकालने देता। कई बार आपके जानवर के थनों में से जब आप उसको गर्म करते हैं तो वो फट जाता है, चाहे कई बार आपके जानवर के दूध में से स्मेल आती है। मास्टाइटिस किसी भी तरह की हो, क्लिनिकल हो, सब क्लिनिकल हो, चाहे छिद्दियाँ आ रही हो, खून आ रहा हो, जैसे आप सामने फ़ोटो में देख रहे हो, कई बार ऐसे भी थनों पर जो फिरफड़ियाँ बन जाती है, छोटे छोटे जो जख्म बन जाते हैं, तो इस बीमारी में भी आप इस इंजेक्शन को use कर सकते हैं।
और क्या होता है कि कई बार हमारे जानवर को मुंह खुर की जो बीमारी हो जाती है और हमारे जानवर के जो पैरों में बड़े बड़े छाले हो जाते हैं और उसकी जो जीभ होती है उस पर भी बहुत बड़े बड़े छाले हो जाते हैं, जख्म हो जाते हैं और हमारे जानवर को जो इन्फेक्शन की वजह से बुखार भी हो जाता है और हमारा जानवर जो अच्छी तरह से चल फिर नहीं पड़ता, कहीं यदि ध्यान ना देने की वजह से पैरों के जो जख्म होते हैं हम ध्यान नहीं देते तो क्या होता है कि उसमें बहुत ही जल्द कीड़े पड़ जाते हैं। तो ये मुंह खुर की बीमारी में भी आप इंजेक्शन इस इंजेक्शन को यूज कर सकते हैं, उस बीमारी में भी आपको इसका बहुत बढ़िया रिजल्ट मिलेगा। और तीसरा क्या है कि प्रोलैप्स की समस्या, यानी कि फूल दिखाना। आपकी गाय भैंस चाहे वो ब्याने से पहले फूल दिखा रही है, पीछा दिखा रही है, बच्चेदानी को बाहर निकाल रही है, चाहे वो ब्याने के बाद, तो ये एक एंटीबायोटिक के रूप में आपके जानवर की जो बच्चेदानी में प्रोलैप्स के कारण जो इन्फेक्शन हुई है, इन्फेक्शन चाहे इन्फेक्शन के कारण आपके जानवर को प्रोलैप्स की समस्या हुई है, आपका जो गाय है भैंस है बार बार बच्चेदानी को बाहर निकालती रहती है, जब भी वो गुआ पेशाब करती है तो नीचे की ओर झुकती रहती है और कई बार आप अपने हाथ से जो बच्चे दानी जानवर की होती है प्रोलैप्स होता है उसको अंदर करते हैं तो उस पर बहुत बड़े बड़े जख्म बन जाते हैं। कई बार रस्सी डाल देते हैं तो जैसे सामने आप देख रहे हो तब भी वो रस्सी है जो चीर कर रख देती है प्रोलैप्स को, बच्चेदानी के उस भाग को, जानवर के, गाय और भैंस के। तो जो प्रोलैप्स की समस्या में भी बच्चेदानी के इन्फेक्शन को दूर करने के लिए भी इसका जो रिज़ल्ट है बहुत बढ़िया है। तो आगे दोस्तों क्या होता है कि कई बार ठंड के मौसम के कारण आपके जानवर का जो टेम्परेचर डाउन हो जाता है और क्या होता है कि आपके जानवर को कई बार निमोनिया हो जाता है। तो निमोनिया की कंडीशन में भी आप अपने जानवर को ये इंजेक्शन सब बड़े जानवर को साढ़े चार ग्राम का जो इंजेक्शन है वो दे सकते हैं। लोड के अनुसार एक से दो दिन, दो से तीन दिन, जब तक आपका जानवर बिल्कुल ठीक ना हो जाए। कई बार क्या होता है कि आपके जानवर को बार बार इन्फेक्शन के कारण बुखार हो जाता है, तो तब भी आप इस इंजेक्शन को, tinatazinjectionuse है जो, इसको आप यूज कर सकते हैं। बड़े जानवर को ये साढ़े चार ग्राम का इंजेक्शन लगेगा। बार बार आपके जानवर को बुखार हो रहा है तो उस बीमारी में भी आप इस इंजेक्शन को यूज कर सकते हैं। तो चाहे आपके जानवर को निमोनिया हो गया, उसका टेम्परेचर कम हो गया, पूरा ठीक नहीं हो रहा, तो तब भी आप इस इंजेक्शन को यूज कर सकते हैं। और यदि आपके जानवर को बार बार बुखार हो रहा है इन्फेक्शन के कारण, तो तब भी आप इस इंजेक्शन को यूज करना है। और बड़े जानवर को ये साढ़े चार ग्राम का इंजेक्शन ही देना है।
और क्या होता है कि मेरे किसान भाइयों, कई बार ब्याने के बाद आपके जानवर की जो बच्चेदानी होती है उसको जो मेट्राइटिस जिसको हम बोल देते हैं, बच्चेदानी में इन्फेक्शन होना, तो बच्चेदानी में थोड़ी बहुत ही कई बार जेर रुक जाती है, थोड़ा सा लड़ भी रह जाता है, तो पहले तो हमें पता नहीं चलता और बाद में 10-15 दिन के बाद आपका जो जानवर है वो जोर लगाकर गोहा पेशाब करता है, नीचे की तरह बिल्कुल पूरा झुक जाता है और उसकी जो बच्चेदानी में से खून पस बहुत ज़्यादा आने लग जाती है। तो हमें तब ही पता चलता है कि हमारे जो पशु है उसकी जो बच्चेदानी में इन्फेक्शन हो गई। कई बार तो हम जो अपने जानवर की बच्चेदानी उसमें दवाई वगैरह भी खा लेते हैं, लेकिन बच्चेदानी की इन्फेक्शन के रेशे को दूर करने के लिए भी वो इस इंजेक्शन का रिज़ल्ट है वो जो बहुत ही बढ़िया है। तो ये टीना टाज इंजेक्शन जो सामने आप देख रहे हैं, टीना टाज, आप इसको आईएम और आईवी यानी कि आप इसको मांसपेशियों में डूंगा भी लगा सकते हैं और आप इसको जो आईवी यानी कि नाड़ी में भी लगा सकते हैं। और ये टनीटा कंपनी का एक बहुत ही बढ़िया इंजेक्शन है। तो साढ़े चार ग्राम का इंजेक्शन है और सेफोपेराजोन एंड टेजोबैक्टम ये दोनों साल्ट इस इंजेक्शन में डाले हुए हैं, जो कि बहुत ही एक्सपीरियंस साल्ट है। तो दोस्तों सेफोपेराजोन सोडियम जो इसमें है वो है चार हज़ार एम जी, यानी कि चार ग्राम इसमें सेफापेराजोन है और जो टेजोबैक्टम है वो है पाँच सौ एम जी, यानी कि चार सौ पैंतालीस सौ एम जी टोटल बन गया। और ये साढ़े चार ग्राम, साढ़े चार ग्राम का इंजेक्शन जो पूरे का पूरा अपने बड़े जानवर को लगाना है। इसके जो रेट की बात करें तो इसका जो तीन सौ पचानवे रुपये इसका जो प्रिंट रेट है और ये मार्केट में आपको ये साढ़े तीन सौ के करीब आसानी से ये इंजेक्शन मिल जाएगा। ये जो इंजेक्शन है ये एक पाउडर फॉर्म इंजेक्शन है, इसके साथ पंद्रह एम एल वाटर आता है, स्टरलाइज वाटर, और ये पाउडर फॉर्म में सामने आप देख रहे हो इस तरह से ये इंजेक्शन दिखता है। तो यदि आपके जानवर को कोई ऐसी प्रॉब्लम है, चाहे आपके जानवर को मस्टाइटिस यानी कि थनैला रोग हो गया है, तो तब भी आप इस इंजेक्शन को यूज कर सकते हैं। यदि आपके जानवर की बच्चेदानी में इन्फेक्शन हो गई है, पस बन गई है, खून आ रहा है, तब भी आप इस इंजेक्शन को यूज कर सकते हैं। यदि आपके जानवर को प्रोलैप्स की समस्या हो गई है, बार बार पीछा दिखा रहा है और बार बार जोर लगा के झुक के जो गोहा पेशाब कर रहा है, तो तब भी आप इस इंजेक्शन को यूज कर सकते हैं। और यदि आपके जानवर को निमोनिया हो गया है, उसका टेम्परेचर भी कम है, तो तब भी आप इस इंजेक्शन को यूज कर सकते हैं। और कई चाहे आपके जानवर का कोई भी जख्म है, ठीक नहीं हो पा रहा, तो तब भी आप इस इंजेक्शन को आप यूज कर सकते हैं।
और जब इन सारी समस्याओं के लिए ये जो इंजेक्शन है बहुत ही बढ़िया आपको रिज़ल्ट देगा। तो तीन सौ पचानवे जो इसका प्रिंट रेट है, साढ़े तीन सौ के करीब आपको ये बाज़ार में से आसानी से मिल जाएगा। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि मैंने जो आपको जानकारी दी है, ये जानकारी आपको बहुत अच्छी लगी होगी। जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलना। और जिन किसान वीरों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि जो हमारी हर लेटेस्ट से लेटेस्ट वीडियो है वो आप तक पहुंच सके। आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।